दोस्तो दिल्ली केपिटल और लखनो सूपर जैंस के पिट खेले गया आईपेल 2022 के 15 में मुकाबले में लखनो ने दिल्ली के टीम को 6 विकेट से हरा कर अपना तीसरा जीत हासिल कर लिया इन सभी के साथ मैज के दोरान एन्रीच नोर्जे कुछ ऐसा किया जिसके बाद उनका ओभर छिल लिया गिया तो ऐसा क्या किया एन्रीच नोर्जे ने जिसके बाद उनसे ओभर छिल लिया गिया चलिए जानते हैं आके इस वीडियो में दोस्तो डेली केप्टल्स की गेंदवाजी का सौलमा ओभर रिसअप मंत ने एंडी नौर्जे को करने दिया उन्होंने ओभर की तिसरी गेंद नो बॉल डाली जो वेस्ट के उपर थी जिस बॉल पर प्लेयर ओट हो गए थे नो बॉल के कारण बच गए इससे पहले नौर्जे आज एक और नो बॉल डाल चुके होते हैं जिस पर कुिंटन डिकॉक ने छका मारा ये बॉल भी वेस्ट के उपर था दोस्तो आपको पताते कोई खिलारी बॉल डालता है और दोनों बॉल वेस्ट के उपर हो तो उसकी ओवर रद कर दिया जाता है जिसके बाद वो मैट में कोई भी ओवर नहीं डाल सकता ऐसा ही कुछ होता है एंडी नौर्जे के साथ हलंकि नौर्जे आईपियर के सबसे खतरना गेंद वाज के रूप में जानी जाते हैं माना जैता है ऐसा ड्यू के वज़त से गेंद सीप होने के कारण हुआ था तो दोस्तो आपको क्या लगता है क्या केल रहुल लखनो को अपनी IPL ट्रोफी दिला पाएंगे या नहीं कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा जो कि हम आपके लिए ऐसे ही क्रिकेट से जुरे इंट्रेस्टिंग खवर लेकि आते रहते हैं इलते हैं नेक्स्ट वीडियो में